नमस्कार, हिंदुस्तान न्यूज़ डेलि में आप सभी का स्वागत है। Madhya Pradesh के दमोह में एक छह साल की बच्ची के साथ रेप करके उसकी आंखें फोड़ने की बर्बरतापूर्ण घटना सामने आई है। पुलिस के अनुसार हमलावर ने बच्ची के घर के पास इस घटना को अंजाम दिया। बच्चे को अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उसकी हालत गंभीर है। आरोपी पर पुलिस ने दस हजार रुपये का इनाम घोषित किया है। प्रदेश में Lockdown के दौरान छह दिनों पहले छह दिनों में बलात्कार की यह तीसरी वारदात है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार छह साल की यह बच्ची बुधवार शाम को अपने घर के पास दोस्तों के साथ खेल रही थी, तभी कोई अज्ञात व्यक्ति उसे उठाकर ले गया। उसके बाद वह लापता थी। आज सुबह कल सुबह वह बच्ची एक सुनसान घर में मिली। उसके हाथ रस्सी से बंधे थे। दमोह दमोह के पुलिस अधीक्षक हेमंत सिंह चौहान ने बताया, बच्ची के साथ रेप किया गया और उसकी आंख पर गंभीर चोटें आई है। उन्होंने संवाददाताओं से कहा, हमने कई संदिग्धों से पूछताछ की है और हम कुछ सुरागों पर काम कर रहे हैं। आरोपी को आरोपी पर दस हजार रुपये का इनाम घोषित किया गया है। पुलिस की टीम एक टीम लड़की और उसके परिवार के साथ जबलपुर गई है, जहां उसके पूरे शरीर में गंभीर चोटों का इलाज किया जा रहा है। ऐसे समय में जब कोरोना वायरस से पूरी दुनिया लड़ रही है, इस वारदात से पूरा राज्य स्तब्ध है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इस घटना को शर्मनाक और दुर्भाग्यपूर्ण बताया। उन्होंने ट्वीट से कहा, दमोह जिले में एक मासूम बिटिया के साथ हुई दुष्कर्म की घटना शर्मनाक और दुर्भाग्यपूर्ण है। मैंने घटना का संज्ञान लेकर अपराधी को जल्द से जल्द पकड़ने के निर्देश दिए हैं। उस दरिंदे को सख्त सख्त से सख्त सजा दी जाएगी। बिटिया के समुचित इलाज में किसी भी प्रकार की कमी नहीं आने दी जाएगी। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने बीजेपी सरकार को घेरते हुए इस वारदात को भयावह व अमानवीय करार दिया। उन्होंने कहा, शिवराज जी, ये प्रदेश में क्या हो रहा है? Lockdown में भी अपराधियों के हौसले बुलंद है। दमोह में एक मासूम बालिका के दोनों आंख फोड़ने व दरिंदगी की भी बात सामने आ रही है। इतनी इतनी नृशंस दरिंदगी भरी घटना, वो भी Lockdown के दौरान, जहां आमजन आवश्यक वस्तुओं के लिए भी घर से बाहर तक नहीं जा पा रहा है, वहीं अपराधी खुलेआम घूम रहे हैं। प्रदेश में रेप, हत्या, किसान की हत्या, गोलीबाजी, चाकूबाजी की घटनाएं जारी। एक माह की आपकी सरकार प्रदेश को किस ओर ले जा रही है? दमोह की इस बीभत्स दमोह की इस बीभत्स घटना के आरोपियों को शीघ्र पकड़ा जाए, उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो। सरकार मासूम बालिका का इलाज करवाए, परिवार की हर संभव मदद हो, दोषी व लापरवाह जिम्मेदार पर भी कार्रवाई हो। Lockdown के दौरान पिछले छह दिनों में ये राज्य में बलात्कार की तीसरी घटना है। 18 अप्रैल को भोपाल में एक 17 साल की लड़की का रेप हुआ। वहीं एक दिन पहले अज्ञात आरोपियों ने एक तिरपन साल की नेत्रहीन बैंक मैनेजर के साथ उसके अपार्टमेंट में बलात्कार किया था।
इस खबर में बस इतना ही। कितनी शर्म की बात है, जहां पूरी दुनिया कोरोना वायरस से लड़ रही है, वहीं दूसरी तरफ ऐसी चीज़ों को, ऐसी वारदातों को अंजाम दिया जा रहा है।